सभी डीएलएड साथियों को नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और गाइज, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UP DELED 3RD semester subject शैक्षिक मूल्यांकन। ये जो आपका पेपर होता है, फर्स्ट पेपर होता है थर्ड सेमेस्टर का, जो कि 50 नंबर का होता है, जिसमें से आपको 25 नंबर लाना अनिवार्य होता है, राइट। और अभी तक हमने आप सभी को फर्स्ट पेपर की सिर्फ और सिर्फ दो ही क्लासेस प्रोवाइड किया है, जिसमें हमने लेसन 1 पूरा एक ही वीडियो में डिस्कस किया था और Lesson 2 भी पूरा खत्म कर दिया है, ठीक है। और आज की इस वीडियो में हम Lesson 3 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसका नाम है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। सतत मूल्यांकन क्या होता है और व्यापक मूल्यांकन क्या होता है, आज की इस वीडियो में हम बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और अगर आपने प्रीवियस वीडियो यानी Lesson 1 और Lesson 2 वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप सभी को सबसे पहले तो उसको देखना चाहिए, ताकि बहुत ही अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो उसका जो प्लेलिस्ट का लिंक है आप सभी को कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हो। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, इस क्लास की टाइमिंग जो होती है 12 बजे होती है, बट आज थोड़ा लेट हो गया तो 12:30 बजे आप सभी को प्रोवाइड की जा रही है। अब यहाँ पर सबसे पहले फैक्ट हम जानेंगे कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की अवधारणा का विकास क्यों हुआ, क्योंकि पहला प्रश्न तो यही बन सकता है, लेकिन उससे पहले मेरा प्रश्न, क्योंकि आप सभी को हम बता दें कि जब भी हम क्लासेस स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले एक या दो प्रश्न जरूर पूछते हैं, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट्स बॉक्स में करना होता है। हम नेक्स्ट वीडियो में उसका आंसर करते हैं। फिलहाल यहाँ पर यही प्रश्न है कि भाषा विकास की दक्षता, देखिए मैं दक्षता का मतलब आप सभी को बता देती हूँ। दक्ष यानी आपके पास उतनी एलिजिबिलिटी यानी क्षमता है या नहीं, ठीक है। जिसे आपने सुना भी होगा कि क्या आप इस काम के लिए दक्ष हैं, क्या आप इस काम के लिए योग्य हैं, ठीक है, क्या आपके पास इतनी कौशल या क्षमता है कि आप इस कार्य को कर सकते हैं, तो उसी को हम दक्ष कहते हैं या फिर दक्षता कहते हैं, ठीक है। आप इस काम के लिए कितने निपुण हो, कर सकते हो या फिर नहीं। सो हमारा प्रश्न ये है कि भाषा विकास की दक्षता के संदर्भ में सबसे पहले यानी सर्वप्रथम किस कौशल का विकास होता है। आप सभी को पता है जो स्किल्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, तो चार होते हैं। एक तो बोलना होता है, दूसरा सुनना होता है, ठीक है, और पढ़ना होता है, लिखना होता है। तो ये चार स्किल्स होते हैं। तो इसमें आप सभी को ये आंसर करना है कि जब हमारा जब लैंग्वेज का डेवलप होता है तो इसमें सबसे पहले किसकी आ, आ, जो भी स्किल्स है इसमें सबसे पहला कौन सा ऐसा कौशल है जिसका विकास होता है। इसका आंसर आप सभी कमेंट्स बॉक्स में करके बताइएगा। फिलहाल हम लोग चलिए चलते हैं अपने सिलेबस की ओर, जिसमें ये प्रश्न है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की अवधारणा का विकास किस क्यों हुआ, ठीक है। सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा कि छात्र किसी किसी भी तथ्य यानी जो जो कोई भी छात्र हो, किसी भी फैक्ट या अवधारणा यानी कॉन्सेप्ट को कितना सीख चुके हैं, उसकी जांच करने के लिए मूल्यांकन की नवीन पद्धति की आवश्यकता महसूस की जा रही है और इसी संदर्भ में सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की अवधारणा का विकास हुआ। सो गाइस देखिए, हमने इसके पहले वाले प्रीवियस वीडियो में देखा था कि मूल्यांकन, शैक्षिक मूल्यांकन क्या होता है, ठीक है, मापन, तो इस तरीके से हमने बहुत ही अच्छे ढंग से डिस्कस किया। लेकिन यहाँ पर सतत मूल्यांकन और व्यापक मूल्यांकन, मूल्यांकन तो दोनों में ही नाम आ रहा है, लेकिन एक आगे सतत जुड़ जा रहा है और दूसरे में व्यापक जुड़ रहा, जुड़ जा रहा है, इनमें क्या डिफरेंट है तो इसको तो हम पहले बाद में जानेंगे। लेकिन आपको यहाँ पर ये समझना है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का जो कॉन्सेप्ट है, इसका विकास हुआ वो किस तरीके से हुआ। तो यहाँ पर आंसर लिखा गया है कि छात्र किसी तथ्य यानी किसी भी फैक्ट को, किसी भी अवधारणा, किसी कोई भी कॉन्सेप्ट हो, उसको कितना सीखा है, उसके बारे में कितना उसने लर्न किया है, क्या उसको अभी तक समझ में आया है, ठीक है, इसकी जांच हम कैसे करें। क्योंकि अगर कोई टीचर है, स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, तो वो पढ़ाते पढ़ाते जाएंगे तो वो कैसे जानेंगे कि जो भी हम पढ़ा रहे हैं क्या इफेक्टिव है या नहीं। तो उसके लिए सतत और व्यापक मूल्यांकन जो है, इसको मतलब ये महसूस किया गया कि हमें मूल्यांकन करने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, कोई ना कोई ऐसा माध्यम होना चाहिए। तो इसी के बीच में जो आपका सतत मूल्यांकन और व्यापक मूल्यांकन की अवधारणा का विकास हुआ। तो ये आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट महत्वपूर्ण ये प्रश्न है, ठीक है, और ये बहुत ही ज़्यादा बेसिक से क्वेश्चन है, क्योंकि अगर सतत और व्यापक मूल्यांकन हम सभी पढ़ रहे हैं तो इसके बारे में हमें ये पता होना चाहिए कि आखिरकार इसका डेवलप कैसे हुआ और क्यों हुआ, ठीक है। अब चलिए अब हम जानेंगे यहाँ पर सतत एवं व्यापक मूल्यांकन से तात्पर्य क्या होता है, यानी सतत मूल्यांकन क्या होता है और व्यापक मूल्यांकन क्या होता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए सतत और यह है व्यापक। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो सतत है और ये व्यापक, नाम से ही पता चलता है ये सतत मतलब क्या होता है, निरंतरता यानी नियमित रूप से, और व्यापक यानी बहुत बड़ा, ठीक है। तो सबसे पहले सतत मूल्यांकन की परिभाषा इसमें क्या दिया गया है कि जब मूल्यांकन शिक्षण क्रिया का अभिन्न अंग बनकर उसे नियमित रूप में संगति, दिशा व उत्तरोत्तर गतिशीलता प्रदान करता है तो उसे ही हम सतत मूल्यांकन कहते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि इसको समझें हम कैसे, तो बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। कह रहा है कि जब हमारा जो भी मूल्यांकन होता है, ठीक है, ये जब शिक्षण प्रक्रिया का यानी जो भी एक टीचर होता है जो कुछ भी पढ़ाता है, ठीक है, तो वो क्या होता है, मूल्यांकन उसका एक अभिन्न अंग बन जाता है। और आप सभी को पता भी है कि आज के आधुनिक टाइम में कि जब एक टीचर पढ़ाता है तो वो कोई भी चैप्टर पढ़ाता है तो जब उसका एंड होता है, या फिर ये भी कहें कि जब वो एक या दो मिनट की, दो मिनट किसी टॉपिक पर पढ़ा लेता है तो उस पर चर्चा करता है और प्लस साथ में वो प्रश्नोत्तर, ठीक है, प्रश्नोत्तर विधि के माध्यम से आ, कुछ स्टूडेंट छात्रों से सवाल पूछता है। तो क्या हो गया, ये एक प्रकार का परीक्षण है, मूल्यांकन है। तो इसीलिए यहाँ पे फर्स्ट लाइन कह रहा है कि जब मूल्यांकन शिक्षण क्रिया का अभिन्न अंग बनकर उसे नियमित यानी रेगुलर रूप से, ठीक है, जैसे कि आप अभी डीएलएड कर रहे हो तो डीएलएड कर रहे हो तो ये क्या है, चार सेमेस्टर में बटा है, चार सेमेस्टर में बटा है। हर छः महीने के बाद जितना भी आपका सिलेबस है, जैसे कि अभी सेकंड सेम का आपने पेपर दिया तो वो क्या हुआ कि आपने एक आपने लिखित परीक्षा दिया, उसका मूल्यांकन हुआ, फिर रिजल्ट आया। तो इस तरीके से ये क्या है, एक नियमित है। अब फिर थर्ड सेमेस्टर का पेपर होगा, फिर उसके बाद फोर्थ सेमेस्टर का पेपर होगा। तो यानी जो भी आपका शैक्षिक प्रक्रिया होती है, इससे क्या है, मूल्यांकन जो है क्या है, एक अभिन्न अंग बन चुका है या बन गया है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि ये नियमित नियमित रूप में संगति, दिशा एवं उत्तरोत्तर गतिशीलता प्रदान करता है, तो इसे ही हम सतत मूल्यांकन कहते हैं। क्लियर, बहुत ही ज़्यादा इजी है, आप सभी को आसानी के साथ समझ में आ, आ गया होगा, बहुत ही ज़्यादा ये टफ नहीं है। यानी अगर हम कहें तो सेमेस्टर जो भी हमारा मूल्यांकन होता है वो किसके बेस पे होता है, तो जो भी परीक्षा होता है वो चाहे सेमेस्टर हो या फिर वार्षिक, उसी पे हमारा मूल्यांकन किया जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर व्यापक मूल्यांकन की परिभाषा क्या होती है, तो व्यापक मूल्यांकन जो होता है ना, इस मतलब ये भी तो मूल्यांकन ही है, लेकिन ये व्यापक है। वो क्या था, केवल और केवल सतत यानी नियमित रूप से वो आपके जो भी आप, जैसे आप इस टाइम पढ़ रहे हो तो ये आपके मतलब छः महीने के बाद पेपर होगा, पेपर होगा तो उसके बाद कॉपी चेक होंगी यानी मूल्यांकन होगा। तो लेकिन यहाँ पर व्यापक मूल्यांकन क्या है, आइए इस पे चर्चा करते हैं। तो इस मूल्यांकन के अंतर्गत केवल संज्ञानात्मक पक्ष पर ही नहीं, यहाँ पे पर ही नहीं, ठीक है, यानी अगर हम सिंपल कहें तो इस मूल्यांकन के अंतर्गत संज्ञानात्मक पक्ष और संज्ञानात्मक पक्षों पर प्रभाव, यानी अगर हम कहें तो कौशल, रुचि, अभिवृत्ति, मूल्य एवं व्यक्तित्व के विकास की आकलन भी किया जाता है। देखिए अभी हमने जो पढ़ा यहाँ पे ऊपर वाला सतत मूल्यांकन, उसमें क्या था, उसमें ये था कि कोई अगर आप आप इसी में अगर हम कहें एग्जाम्पल के लिए आप DElEd 3rd semester का पेपर देंगे तो ये क्या है, आप पेपर दे देंगे, ठीक है, आपका रिजल्ट आ जाएगा, आपका मूल्यांकन हो जाएगा। तो इस तरीके से क्या है, एक सतत मूल्यांकन है। लेकिन इसको हम व्यापक मूल्यांकन कब कहेंगे? व्यापक मूल्यांकन हम उसे कहते हैं, आपका मतलब कि कॉपी, कॉपियों का मूल्यांकन तो होता ही है, साथ में ये भी ध्यान में रखा जाता है कि आपने जो भी या आपका जो भी मूल्यांकन हुआ इसमें कितनी सत्यता है, यानी आपकी क्या इसमें रुचि है, क्या अभिवृत्ति है, इन सभी को आकलन करके जो मूल्यांकन किया जाता है उसे ही हम व्यापक मूल्यांकन कहते हैं। यानी संज्ञानात्मक पक्ष तो होता ही होता है, साथ में आपके, आपकी कौशल की, आपकी रुचि की, आप, आपकी अभिवृत्ति की, ठीक है, आपके व्यक्तित्व विकास की, इन सभी के बारे में आकलन किया जाता है। तो इस मूल्यांकन की परिधि को हम क्या कहते हैं, तो इसे हम व्यापक मूल्यांकन कहते हैं। I hope कि आपको सतत और व्यापक मूल्यांकन में डिफरेंट समझ में आ गया होगा। मैं फिर से आप सभी को बता देती हूँ मूल्यांकन क्या होता है। तो जो मूल्यांकन होता है, ठीक है, यानी हमारे, हमारे यहाँ मूल्यांकन का जो मुख्य आधार होता है परीक्षाओं से ही माना जाता है, उसे हम क्या कह सकते हैं, सतत मूल्यांकन कह सकते हैं। ठीक है, अगर हम डिफिनीशन यानी जो भी आपके किताबी भाषा में अगर हम कहें तो सतत मूल्यांकन की जो परिभाषा हो जाती है कि जब मूल्यांकन शिक्षण क्रिया का अभिन्न अंग बनकर रह जाता है और उसको नियमित बना देता है, गतिशीलता प्रदान करता है, तो उसे ही हम सतत मूल्यांकन कहते हैं। और यहाँ पर जो व्यापक हो जाएगा कि ये जो आपका मूल्यांकन होता है संज्ञानात्मक पक्ष के साथ साथ संज्ञानात्मक यानी सिंपल अगर हम कहें साधारण भाषा में तो कौशल, रुचि, अभिवृत्ति, मूल्य, एक व्यक्तित्व के विकास के सभी, इन सभी का आकलन करके, ठीक है, उसके बाद जो भी मूल्यांकन यानी जो भी आप मूल्यांकन करते हो इन सभी का, तो उसे ही हम व्यापक मूल्यांकन कहते हैं। क्लियर? तो I hope कि आपको बहुत ही आसानी के साथ ये समझ में आ गया होगा, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ लिखा भी गया है कि इन दोनों ही अवधारणाओं यानी ये जो दोनों कॉन्सेप्ट हैं, सतत मूल्यांकन और व्यापक मूल्यांकन, इन दोनों के संयुक्त करते हुए एक नवीन संप्रत्यय के रूप में शिक्षा में सतत मूल्यांकन एवं व्यापक मूल्यांकन की प्रणाली का अभ्युदय हुआ है, यानी इनकी शुरुआत हुआ है। ठीक है, इन दोनों के माध्यम से, यानी जो ये दोनों कॉन्सेप्ट है, सतत मूल्यांकन और व्यापक मूल्यांकन।
ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण कि अगर आप इसका, इन दोनों का, इन दोनों मूल्यांकन का प्रयोग करते हो, सतत मूल्यांकन का और व्यापक मूल्यांकन का, तो इसके कुछ परिणाम क्या हैं ये भी हम जानेंगे। यानी जब हम मूल्यांकन करते हैं तो उसका क्या परिणाम आता है ये भी तो जानना बेहद ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले लाइन में आप देख सकते हो कि विद्यार्थी अपनी शक्ति और कमजोरी की जानकारी प्राप्त करे और अपनी कमियों को जल्द से जल्द दूर करे। यानी देखिए, मूल्यांकन तो इसीलिए ही होता है ना, जैसे कि आ, अगर हम कहें तो जो आपका परीक्षण यानी टेस्ट होता है उसमें भी आपकी कॉपियों को आप लिखित रूप में परीक्षा देते हैं, कॉपियों को चेक यानी उसका मूल्यांकन किया जाता है और उसके बाद उसी के बेस यानी उसी पे आधारित आप सभी को नंबर भी दिया जाता है। तो अब आपको क्या करना है, उस, उस रिजल्ट से आपको क्या मतलब टेस्ट लिया ही क्यों लिया क्यों जाता है, इसलिए लिया जाता है कि जो भी आप में कमी है, ठीक है, इसको आप दूर करो और जल्द से जल्द इससे अच्छा करने का प्रयास करो। तो यहाँ पर यही कह रहा है कि विद्यार्थी अपनी शक्ति और कमजोरी की जानकारी प्राप्त करें और अपनी कमियों को जल्द से जल्द दूर करें। तो ये दो इन जो भी कॉन्सेप्ट है इनके पहले परिणाम की व्याख्या हो गई। दूसरा कहता है कि शिक्षक के द्वारा जो भी बच्चों का शिक्षण कार्य किया जा रहा है ये प्रभावी है या नहीं, इसका भी पता लगाकर शिक्षण को और प्रभावी ढंग से पढ़ाया जाने का प्रयास किया जाता है। यानी अगर स्टूडेंट्स एक टीचर की बातों को अच्छे ढंग से या यानी वो जो कुछ भी पढ़ा रहा है, हम इसकी जांच कैसे करेंगे, तो हम इसकी जांच सतत मूल्यांकन या फिर व्यापक मूल्यांकन को अपनाकर हम स्टूडेंट्स का आकलन या उसका मूल्यांकन कर सकते हैं। और एक शिक्षक ये पता लगा सकता है कि अगर हम इस तरीके से पढ़ा रहे हैं तो उनको समझ में नहीं आ रहा है, तो हम और इसमें अच्छा प्रयास करें ताकि जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी बच्चे हैं, उनको समझ में आ जाए। और सबसे पहली बात कि एक टीचर और एक स्टूडेंट्स में जो भी संप्रेषण हो वो बहुत ही प्रभावी ढंग से होना चाहिए और उन दोनों को सक्रिय रहना चाहिए। यहाँ पर ये नहीं है कि अगर टीचर सक्रिय है तो स्टूडेंट निष्क्रिय रहेंगे, तो जो अगर बहुत ही अच्छे से शिक्षक पढ़ाएगा तो वो ज़रूरी नहीं है कि वो स्टूडेंट पर इफेक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि जो स्टूडेंट्स है क्या है, अभी निष्क्रिय है, एक्टिव नहीं है, अनएक्टिव है। तो इसलिए इन इसमें क्या होता है, शिक्षण प्रक्रिया में छात्र और शिक्षक की जो भूमिका होती है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, उन दोनों को ही सक्रिय होना चाहिए। जैसे अभी फॉर एग्जांपल मैं पढ़ा रही हूँ तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि मैं एक्टिव हूँ, मैं पढ़ा रही हूँ तो आपको भी एक्टिव रहना पड़ेगा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो क्योंकि ये ऑनलाइन माध्यम है, तो आपको क्या करना है, वीडियो को एक बार फिर से पीछे ले जाना है और उसको आपको बार बार प्रयास करना है। जब तक आप बार बार किसी भी चीज़ को या कोई भी वर्क हो, जब तक आप उस पर प्रयास नहीं करोगे तब तक सीखेंगे नहीं। तो इसीलिए मूल्यांकन किया जाता है कि जो भी एक स्टूडेंट्स में कमी हो, या चाहे वो ज़रूरी नहीं है कि केवल और केवल एजुकेशन फील्ड में ही मूल्यांकन किया जाता है, हर एक क्षेत्र में, जैसे खाना बनाने का हो गया, अब यहाँ पर खाना बनाने का भी फील्ड होता है, आपने देखा भी होगा, तो वहाँ भी मूल्यांकन किया जाता है कि आप कितने टाइम में कौन सा खाना बना ले रहे हो, किसमें क्या कितना किस तरीके से बनाना है, क्या पूरा प्रोसेस है, ठीक है, क्या आप अच्छा खाना बना ले रहे हो या नहीं, अगर अगर इसमें कुछ कमी है तो इसमें आप सुधार कर सकते हो। तो हर एक फील्ड में मूल्यांकन होता है, ठीक है। अगर हम कहें वैज्ञानिक दृष्टि से, तो आपने वहाँ भी देखा होगा कि अगर कुछ हम जो कुछ भी करते हैं तो जो कुछ भी हमारा शोध होता है तो हम फिर से उसका मूल्यांकन करते हैं कि क्या हमने जो शोध किया वो सही है या नहीं, अगर उसमें कमी है तो फिर हम उसमें सुधार करने का प्रयास करते हैं। तो ये आपके दो अवधारणा जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। आप ये भी कह सकते हो कि और जो भी बच्चे होते हैं, ठीक है, इनकी जैसे कि सामान्य हो गए, प्रतिभाशाली हो गए, कमज़ोर वर्ग, तो इनको क्या करना चाहिए, उनको अलग-अलग करके और बहुत ही अच्छे से, क्योंकि देखिए जो सामान्य वर्ग के होंगे या कमज़ोर वर्ग के, तो जो प्रतिभाशाली बच्चे, प्रतिभाशाली बच्चे अगर एक बार टीचर कुछ कहता है तो वो बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे, लेकिन अगर वो हम वही बात करें सामान्य और कमज़ोर वर्ग के, तो वो जो टीचर है अगर उन्हीं में आ, केवल और केवल प्रतिभाशाली बच्चों की बात सुनकर और ये समझ ले कि सभी बच्चों को आ गया, तो फिर तो जो सामान्य और कमज़ोर वर्ग के हैं उनको तो कुछ समझ में ही नहीं आएगा। तो इसलिए उनको समूहों में बांट देना चाहिए और एक टीचर की भूमिका होती है कि वो बहुत ही अच्छे से जो भी उनमें कमी है उनको वो ख़त्म करें, उनका निदान करें, ठीक है। तो ये आप सभी को समझ में आ गया होगा कि इन दोनों कॉन्सेप्ट यानी सतत मूल्यांकन और व्यापक मूल्यांकन का जब हम प्रयोग करते हैं तो इसका जो रिजल्ट आता है इसकी हमने व्याख्या किया। क्लियर। अब देखिए दक्षता आधारित मूल्यांकन, दक्षता आधारित मूल्यांकन क्या होता है हमने बहुत ही अच्छे से आप सभी को बताया। देखिए दक्षता मतलब क्या होता है, आधारित मतलब क्या होता है, बेस्ड मूल्यांकन, यानी जो भी आपका मूल्यांकन होता है, ठीक है, आपके क्षमता के आधार पर ही आपका मूल्यांकन, यानी आपकी कितनी, जैसे कि अगर हम कहें अगर आप क्लास सिक्स के हो, ठीक है, तो आप में इतना दक्ष होना चाहिए, आप में इतनी क्षमता होनी चाहिए कि आप क्लास सिक्स के जो भी आपके सिलेबस है, जो भी प्रश्न है, उसका आप आंसर सही सही कर सको। तो ये क्या हो गया, दक्षता आधारित मूल्यांकन, यानी आप जिस आयु के हैं या जिस क्लास में पढ़ते हैं उसी पे आधारित आप सभी का मूल्यांकन किया जाता है, ठीक है। तो ये आप सभी को पहले समझ में आना चाहिए, उसके बाद हम डिफिनीशन की तरफ बढ़ेंगे। यानी अगर हम कहें यहाँ पर सबसे पहले ये जानना है न्यूनतम अधिगम स्तर। न्यूनतम अधिगम स्तर देखिए यहाँ भी क्या कह रहे हैं? अर्थात कम से कम उतना जितना बच्चों को उसके आयु स्तर पर अवश्य आना चाहिए। यानी अगर मैंने अभी आप सभी को बताया कि अगर कोई पाँच साल का है तो ये ज़रूरी है कि वो पाँच साल का अगर है तो उसको आ, मतलब पढ़ना आना चाहिए, ठीक है, गिनती आना चाहिए, टेबल्स आने चाहिए। तो यहाँ पे ये न्यूनतम अधिगम स्तर हो जाता है। अब देखिए दक्षता आधारित मूल्यांकन का अर्थ क्या हो जाता है? किसी विशेष स्तर पर किसी बिंदु की बालक जानकारी नहीं रखता है, बल्कि वो उसको अपने व्यवहार में उतार सकता है। देखिए किसी विशेष स्तर यानी वो किस स्तर, किस लेवल पर है, ठीक है, अगर वो उसकी जानकारी नहीं रखता बल्कि वो उसको अपने व्यवहार में परिवर्तित या उसको उतार सकता है, तो ये क्या होता है? दक्षता आधारित। यानी अगर हम सिंपल कहें तो परिस्थिति में उनका वास्तविक प्रयोग कर सकता है। उदाहरण स्वरूप जैसे कि प्राइमरी कक्षा के छात्र को गणित के विषय में जो दक्षता प्राप्त करनी चाहिए वह इस प्रकार की तीन अंकों तक की संख्याओं में तीन अंकीय संख्याओं का गुणा कर सके, ठीक है, इतना उसके पास क्षमता होना चाहिए अगर वो प्राइमरी स्कूल का लेवल का स्टूडेंट्स है तो, ठीक है। तो ये आपका हो जाता है दक्षता आधारित। यानी अगर हम कहें कि प्राथमिक स्तर पर सर्वप्रथम क्या करना चाहिए, पाठ्यक्रम के अंतर्गत भाषा का सर्वाधिक महत्व होता है, क्योंकि देखिए प्राथमिक स्तर पर जब बच्चे जाते हैं तो उनको लैंग्वेज यानी भाषा सही ढंग से, क्योंकि वो तो उनको मातृभाषा पता होता है, ठीक है, स्कूल किस लेवल यानी इंग्लिश में गए हैं या फिर हिंदी में, तो सबसे पहले ये ध्यान देना चाहिए कि उनके लैंग्वेज पर सबसे ज़्यादा महत्व होता है, उन पे फोकस करना चाहिए। और व्यवहारिक जीवन में जितना महत्व भाषा का है कदाचित उतनी आवश्यकता किसी अन्य विषय की नहीं होती है, आप सभी को पता भी होगा, ठीक है। अब चलिए हम जान लेते हैं यहाँ पर कि प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण अधिगम कार्यक्रम के अंतर्गत निम्नलिखित दक्षताओं को विकसित करना। तो सबसे पहले क्या देखिए, लिखना हो जाता है, ठीक है, उसके बाद समझते हुए सुनना, यानी अगर आप कुछ कोई टीचर पढ़ा भी रहा है तो अगर आप सुन रहे हो तो क्या केवल सुन रहे हो या फिर उसको समझ भी रहे हो, तो ये होना चाहिए। और तीसरा कि प्रभावी ढंग से बोलना, यानी अगर एक शिक्षक जो है अगर इफेक्टिव तरीके से नहीं बोलता है तो फिर वो बच्चों पे अपना इफेक्ट क्या डालेगा। उसके बाद समझ कर पढ़ना, यानी अगर आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो तो आपको भी ये पता होना चाहिए कि जो आप पढ़ रहे हो क्या पढ़ रहे हो, ये आपको समझ में आना चाहिए। और ये भी होना चाहिए कि अगर आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो ज़रूरी नहीं है कि आप पे दबाव डाला जाए, आप पे प्रेशर डाला जाए। अगर आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हो तो बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स होकर पढ़ना है, ठीक है। और ये भी एक फैक्ट है कि अगर आपके जो भी विचार हैं आपने देखा भी होगा कि जो जब कोई क्लास होता है तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या होते हैं ना कि अपने विचार को, अपने जो भी उनके थॉट होते हैं बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव तरीके से एक टीचर के सामने रखते हैं, ठीक है। तो जब भी आपको अपने विचार रखने हो तो एक तर्क के साथ प्रस्तुत करें कि अगर आप अपना जो थॉट प्रस्तुत कर रहे हो तो अगर टीचर कुछ सामने से कह रहा है तो आप में भी उतनी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए कि आप उनसे तर्क कर सको और बता सको, हाँ ऐसा भी हो सकता है, है ना। उसके बाद देखिए स्व अधिगम। स्व अधिगम यानी अगर हम कहें तो यहाँ पर आपको खुद से सीखना चाहिए। स्व अधिगम का तो मतलब वही होता है ना। और दूसरों के विचारों को भी समझना चाहिए। जरूरी नहीं है कि अगर आप ये ना सोचे कि हमको सब कुछ आता है, ठीक है, तो दूसरे के विचार, दूसरे के थॉट को भी सुनना चाहिए, समझना चाहिए। तो ये क्या हो गए, यानी प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण अधिगम के कार्यक्रम के अंतर्गत ये निम्नलिखित दक्षताओं यानी जो भी क्षमता है, जो भी कौशल है, उनका विकास करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो अगला टॉपिक है वो है दक्षता आधारित मूल्यांकन के उद्देश्य। अभी हमने जाना दक्षता आधारित मूल्यांकन क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब कह रहा है कि दक्षता आधारित मूल्यांकन के उद्देश्य क्या हो जाते हैं। तो भाषा सीखने का कार्य यांत्रिक न होकर, जैसे कि मैंने अभी आप सभी को बताया, आनंद से जुड़ा होना चाहिए और भाषा विकास की दक्षता यानी क्षमता के मूल्यांकन का आधार नई परिस्थितियों में उनके अनुप्रयोग यानी जो कुछ भी उनका मूल्यांकन हुआ, ठीक है, मूल्यांकन के बाद जो भी रिजल्ट आया, जो भी उनमें कमी है उनको दूर किया जाए और क्या किया जाए, उद्देश्य तो यही होता है ना कि जो भी उनकी कमी होता है उनको दूर किया जाए और ये प्रयास किया जाए कि फिर से वो कुछ नया करे। तो यहाँ पे यही कह रहा है कि भाषा विकास की दक्षता के मूल्यांकन का आधार नई परिस्थितियों में उनके अनुप्रयोग की क्षमता से, अनुप्रयोग मतलब क्या होता है, उस कार्य को पुनः यानी करना, उसको करके सीखना, प्रयोग करके सीखना, ठीक है। और उसके बाद कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण का उद्देश्य वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास है। यानी देखिए अगर हम कहें यहाँ पे इसलिए विज्ञान का नाम आया है कि आपने देखा भी होगा कि पाठ्यक्रम संबंधित विज्ञान जैसे कि अगर आपको स्वास्थ्य, परिवेश तथा परिवेश की सजीव तथा निर्जीव वस्तुओं से संबंधित प्रश्नों का अधिक से अधिक समावेश करना होगा, ठीक है, ताकि जो भी स्टूडेंट्स हैं बहुत ही आसानी के ढंग से समझ सके। तो ये आपका हो जाता है दक्षता आधारित मूल्यांकन के उद्देश्य। सो फ्रेंड्स देखिए अभी ये पार्ट वन है, अभी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट्स है इसमें।
और इसमें अगर आप सतत और व्यापक मूल्यांकन की परिभाषा बस जान लेते हो, दक्ष, दक्षता का मतलब क्या होते हो, क्या होता है, तो बहुत ही ज़्यादा टफ नहीं है। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अभी ये लेसन थ्री का पार्ट वन है। पार्ट टू में हम आ, कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट यानी जो हेडलाइंस है वो डिस्कस करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन आंसर भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स मित्रों को भी शेयर कर दीजिए। Thanks for watching, take care and best of luck.